ये है चुलबुल पांडे डर इससे डरता है, कौफ इससे कौफ खाता है, साल के 365 दिनों में 300 एंकाउंटर कर चुकी है इसका नाम सुनते ही शेहर के सारे गैंस्टर्स इससे दूर भागते हैं मगर कोई गैंस्टर आज तक चुलबुल पांडे से बचके भाग नहीं पाया वैपन से दुश्मन को मारा, तो क्या मारा चुलबुल पांडे चुपके से दुश्मन के करीब जाती है एक सेकंड के हजार में हिस्से में चुल्बल पांडे अपनी जुबान निकाल के दुश्मन को टच करके दुश्मन को अपनी जुबान से चिपका के जुबान दुबारा अपने मूं में डाल लेती है सावन के मौसम में किसी का बाप भी चुलबल पांडे को चुप नहीं करवा सकता और दुश्मन चैन से सो भी नहीं पाता क्योंकि सावन में चुलबल पांडे और इसके महकमे के दूसरे स्पाईयों ने दुश्मन के घरूं को चारों तरफ से घेरा होता है ये महकमा जीदारों का महकमा है चुलबलपांडे जानती है वो हर समय दुश्मनों से केरी रहती है किसी भी समय कुछ भी हो सकता है इसलिए वो हर बार घर से निकलने से फहले अपनी मुश्चत पतक के उबले हुए अंडे अपने उपर वार के निकलती है चुलबलपांडे सब के लिए जूट बोलती है और दबा के जूट बोलती है ये चुलबलपांडे की भी आईजी है और नाम है इसका पानामा डिक्षित जूट बोलने के बड़े मिशन पे जहां सब दूसरे नाकाम हो जाते हैं तो ये आई जी वहाँ चुलबुल पांडे को ही भेजती है चुलबुल पांडे मल्टी टैलेंटिट है ये सिर्फ गैंस्टर्स और गुंडों को खत्म करने का काम नहीं करती बलके इस से हर किसम के मॉबाइल की बैटरी की चार्जिंग भी की जा सकती है